भारत की जो भूमि है, वो संतों की भूमि कहा जाती है। भारत में लाखों की संख्या में ऐसे संत हो गए, जो संतों की आज भी लोग याद करते हैं। जितने भी संत हुए, उसमें मीराबाई भी एक संत हो गई। मीरा के छंद, मीरा के गीत और मीरा का जो संगीत और मीरा के प्रति लोगों की जो भक्ति है, वो इसी कारण है कि मीरा की जो कृष्ण भक्ति थी, वो अनन्य थी। ये मीराबाई का जो आज हम नाम ले रहे हैं और मीराबाई को याद कर रहे हैं तो उसका एक कारण है कि आज हम द्वारका के पास गोपी तालाब से तीन किलोमीटर दूर मीरा कुंड के पास हम खड़े हैं। ये आप देख रहे हैं, ये मीराकुंड है। बहुत कम लोगों को पता है कि ये मीराकुंड है और ये मीराकुंड मेंदरड़ा गांव में है। ये जो पूरा द्वारका प्रदेश है, उसको एक नाम उसका ओखा मंडल है। ये ओखा मंडल में बयालीस गांव है, लेकिन पहले ज़्यादा गांव होया करते थे। उसमें एक गांव का नाम था मेंदरड़ा, जो गोपी सामड़ासर से तीन किलोमीटर दूर है और समुद्र के तट पर है। ये जो मेंदरड़ा गांव है, वो मेंदरड़ा गांव से भेंट द्वार का है। वो दोनों के बीच समंदर है और समंदर का जो रास्ता है, वो करीबन दो या ढाई किलोमीटर पर है। ये जो मीराबाई कुंड है यहाँ, और आप देख सकते हैं बहुत पुराना कुंड है और ये उसका समार काम भी अभी हुआ है। उसके पास गोपेश्वर महादेव है और ये गोपेश्वर महादेव भी बहुत पुराना शिवलिंग है और पुराना शिव का मंदिर है। ये जो मीरा कुंड है, मीराबाई के नाम से ये कुंड बनाया गया है यहाँ और ये पुराना कुंड है। तो मीराबाई का जो अंतिम समय था, वो द्वारका में उसने बिताया, ऐसा कहा जाता है। मीराबाई के बारे में हम सोचते हैं तो इतिहासकार और जितने भी धार्मिक पुस्तकें हैं, उसमें मीराबाई का जो समय था उसका, उसमें अलग अलग मत मतांतर है।
सन चौदह सौ अट्ठानवे में उसका राजस्थान के मेताड़ में जन्म हुआ और राजपूत घरानों में उसका जन्म होने के बाद जब मीराबाई तीन साल की थी, तब एक घटना हुई और वो घटना के बाद मीराबाई का पूरा जीवन बदल गया। ये जो मीराबाई थी, उसके दादा और उसके पिता, उसका जो घर, घराना था, उसमें धार्मिक संतों का आना जाना रहता था, वो धार्मिक घर था। तो जब वो तीन साल की थी, तब उसके घर पे कोई साधु आया और उस साधु ने कृष्ण भगवान की जो मूर्ति थी, वो उसको, उसके पिताजी को दी और वो मूर्ति लेने के लिए उसके पिताजी को बार बार मीराबाई जो तीन साल की थी, उसने बोला, लेकिन पिताजी ने ऐसा सोचा, उसकी माताजी ने ऐसा सोचा कि भाई ये लड़की है, अभी ये नहीं देने का, जब बड़ी होगी तब देंगे। तो उसने अपने माता पिता के पास जिद की और वो मूर्ति लेने के लिए बोली। वो कृष्ण भक्ति में बचपन से ही लीन थी और मूर्ति से खेलती थी, तब कृष्ण के, कृष्ण की मूर्ति को देख के अलग अलग उसमें भाव आ रहे थे। एक दिन ऐसा हुआ कि वो जो जहाँ मीराबाई के माता पिता वो लोग रहते थे, वहाँ से एक एक दूल्हा दुल्हन वो जो शादी करके निकले, निकल रहे थे, तब उसने मीराबाई ने अपनी माँ को पूछा कि माँ ये ये क्या है? उसने बोला कि ये शादी हो रही है और ये जान की विदाई हो रही है। तब उसने बोला कि भाई मेरा दूल्हा भी कैसा होगा, मेरी शादी कब होगी? तो उसने बोला कि भाई तेरा दूल्हा तो है, कृष्ण ही तेरा दूल्हा है और तूने ही उसको माना है। तब से बचपन से लेके उसको ऐसा महसूस होने लगा कि कृष्ण ही मेरे दूल्हा है, वो मेरे पति है, वो मेरे सखा है, वो मेरे प्रेमी है। तो ऐसे करते करते जब मीराबाई बड़ी होती है तो उसकी शादी राजस्थान के मेवाड़ के जो राणा सांगा जो रजवाड़े थे, उसके पुत्र भोजराज से होती है। उसकी शादी होने के बाद वो तो कृष्ण के प्रति, कृष्ण की चाहत के प्रति और कृष्ण भक्ति के में जो लीन थी, उसने शादी तो कर ली मर्यादा और सामाजिक व्यवहार की वजह से, लेकिन उसका जो मन था, उसका जो दिल था, वो तो कृष्ण पे आ गया था। और उसकी निष्काम भक्ति और उसकी चाहत थी और उस चाहत में कृष्णमय थी वो। तो जब उसकी शादी हुई, उसके बाद उसके ससुराल वाले अलग-अलग तरीकों से उसकी परीक्षा लेने लगे, बार-बार उसको जहर दिया गया, लेकिन कृष्ण भगवान की भक्ति की वजह से उसमें उसको कुछ भी होता नहीं है। एक दिन ऐसा होता है कि रजवाड़ों में कोई युद्ध होता है और उसके पति भोजराज का निधन हो जाता है।
ये घटना, इस घटना के बाद मीराबाई का जो जीवन था उसमें बड़ा परिवर्तन आता है। सांसारिक माया से हटकर उसने अपना परिधान भी जैसे साधु संत पहनते वैसे केसरी भगवे कपड़े पहनना शुरू किए और आसपास के जो भी कृष्ण मंदिर थे, जब भी भजन कीर्तन होते थे, कोई भी कृष्ण भक्ति में वो लीन हो गई। इतना ही नहीं, सामाजिक सरोकार से बाहर होकर उसने जब भी कृष्ण भक्ति में या भजन कीर्तन जब होते थे तो कृष्ण की मूर्ति के आगे जाके वो नाचने लगती थी। तो ये सब देखकर जो वहाँ के लोग थे, जो समाज के लोग थे और उसके ससुराल के लोग थे, वो उसको अलग दृष्टि से देखते थे, उसको पसंद नहीं था। लेकिन मीरा तो ठान ली थी उसने तो कि कृष्ण ही मेरे सखा है, कृष्ण ही मेरे भगवान है, कृष्ण ही मेरे पति है। फिर उसका जो राजस्थान में उसके ससुराल का जो घर था, वहाँ से उसका मन हट जाता है और उसने सोचा कि चलो अब कृष्णमय हो जाना है तो चलो वृंदावन चलते हैं। तो काफ़ी इतिहासकार ऐसा बताते हैं कि वो वृंदावन चली गई मीराबाई। मीराबाई वृंदावन जाने के बाद वहाँ जाती है साधु के साथ और वहाँ जाने के बाद उसको पता चलता है कि वृंदावन में गोस्वामी नामक के एक संत थे जो बहुत ही उस ज़माने में बहुत ही अच्छे संत थे। और उसने ऐसा सोचा कि चलो हम अभी ये गोस्वामी महाराज को मिलते हैं। तब उसने संदेशा भेजा गोस्वामी महाराज को कि महाराज मीराबाई नामक संत आई है और तभी मीराबाई के जो भक्ति थी, उसके जो गीत थे, उसके जो छंद थे और गीत संगीत के प्रति उसकी रुचि थी, वो पूरे प्रदेश में सब लोग जानते थे। उसको, उसके जो भजन थे वो खुद अपने भजन गाती थी मीराबाई और उसके भजन और लोग भी गाते थे। तो गोस्वामी महाराज ने उसको बोला कि हम किसी औरत को, किसी महिला को नहीं मिलते। तभी मीराबाई ने उसको ऐसा जवाब दिया जो उसका जवाब सुनकर गोस्वामी महाराज भी दंग रह गए और वो मीराबाई को मिलने के लिए खुद बाहर आए। उसका जवाब यही था कि पूरे वृंदावन में कृष्ण के सिवा कोई पुरुष ही नहीं है, फिर ये बात ही नहीं आती कि महिला को मिलना या न मिलना। तो ये जो जवाब सुनकर गोस्वामी महाराज आए और एक अच्छे संत, एक उत्कृष्ट संत से दूसरे अच्छे संत का मिलना, ये संत सम्मेलन, ये संत का मिलाप होता है। और काफ़ी दिनों, काफ़ी सालों तक मीराबाई वृंदावन में रहती है, ऐसा जो इतिहासकार लोग मानते हैं, धार्मिक ग्रंथों में भी लिखा है। फिर जो मीराबाई का मन था वहाँ भी टिकता नहीं है और वहाँ से जो कृष्ण की कर्मभूमि यानी कि द्वारका, और मीराबाई अपने अंत समय में द्वारका आती है। तो आज ये पूरा द्वारका प्रदेश है, पूरा ओखा मंडल है, तो कृष्ण के दो स्थल हैं यहाँ, एक उसकी राजधानी है और एक उसका निवास स्थान है। राजधानी उसकी द्वारका में है और निवास स्थान भेंट द्वारका में है। तो आज से सैकड़ों साल पहले जो भी भेंट द्वारका आते थे वो द्वारका दर्शन करके पैदल या बैलगाड़ी से गोपी तालाब आते थे। गोपी तालाब से जो मेंदरड़ा गांव जहां हम खड़े हैं वहां से भेंट द्वारका जाते थे। बीच में जो भी समंदर है वो समंदर की जो सतह होती है, आज सतह ऐसी है कि बोट से जाना पड़ता है, लेकिन तब लोग चल के जाते थे, तब पानी समंदर का कम था। और ऐसा भी लोग मानते हैं, ये जो हमने मीराकुंड आपको दिखाया, या मीराबाई आई होगी और यहाँ मेंदरड़ा गांव है गोपी तालाब के पास, वहाँ मीराबाई यहाँ जो गोपेश्वर महादेव का मंदिर है वहाँ मंदिर पे उसने पूजा की होगी, क्योंकि ये गोपेश्वर महादेव है वो भी हजारों साल पुराना ये मंदिर है शिव का। और यहाँ मीराकुंड जो है वो हम देख सकते हैं, बहुत पुराना है। तो यहाँ से चल के मीराबाई भेंट द्वारका गई और वहाँ तब जितने भी जो मंदिर के पुजारी यहाँ गांव के लोग थे उसने देखा कि मीराबाई आई है कृष्ण का दर्शन करने के लिए। तो मीराबाई कृष्ण का दर्शन करने के लिए मंदिर के अंदर जाती है, वो सब लोग देखते हैं। लेकिन जैसे मीराबाई मंदिर के अंदर जाती है फिर मंदिर के कपाट बंद हो जाते हैं। और काफ़ी समय के बाद जब पुजारी लोग मंदिर के कपाट खोलते हैं तब मंदिर में कोई भी नहीं है। यानी कि मंदिर की जो मूर्त थी कृष्ण भगवान की, उसके आसपास जो मीराबाई की चुनरी थी, जो भगवे कलर की, वो चुनरी जो मूर्ति है उसके आसपास लिपटी हुई दिखाई देती है। और जो कृष्ण भगवान की जो मूर्ति थी उसका तेज ज़्यादा तेजोमय बन गया है। यानी सब मानने लगे कि मीराबाई सदेह है, मूर्ति में समा गई और कृष्णमय हो गई और मीरा और कृष्ण एक हो गए। ये मीराबाई की कहानी है और लोग मानते हैं कि मीराबाई यहाँ मीराकुंड है, उसमें देखते हैं। यहाँ आज एक संत महाराज हैं जो गोपेश्वर महाराज मंदिर है उसकी पूजा करते हैं और काफ़ी सालों से यहाँ हैं। तो महाराज जी आप जय द्वारकाधीश, आप गोपेश्वर महादेव की पूजा करते हैं, यहाँ रहते हैं और ये मीराकुंड है। आप संत हैं, मीराबाई भी संत थी, तो कुछ मीराबाई के विषय में हमारे dwarka today के दर्शकों को कुछ विशेष में बताएं।
मीरा जी के विषय में तो सभी जानते हैं, लेकिन यह स्थान के विषय में थोड़ा सा मैं जान बताना चाहूँगा कि जब से मैं यहाँ आया हूँ तो मुझे भी अभी भी आप देखो मेरे रोमांच हो रहे हैं।
जी। जी, जी। हाँ हाँ हाँ। जी जी जी।
यह स्थान पे मीरा जी का सचमुच में भक्ति के पराकाष्ठा है। यहाँ पे थोड़ी सी साधना करने से अनुभूत होने लगती है।
जी। जी जी।
और ज़्यादा तो मैं नहीं कहूँगा, मैं यही चाहूँगा कि जो भी आपके द्वारा इस समाचार को सुने वो एक बार इस स्थान पर ज़रूर आए और ये शक्ति का अनुभूति करें।
जी। जी। जी।
धन्यवाद।
तो महाराज का कहना है, हम देख रहे थे कि महाराज जब मीराबाई के यहाँ इस स्थान के बारे में जब बोलते हैं तो उसका पूरा शरीर में कंपन होने लगता है। तो जो कृष्ण भक्ति की जो चरम सीमा है, वो चरम सीमा पे इस जगह पे आध्यात्मिक दृष्टि से जब देखा जाए तो यहाँ जो मन की शांति मिलती है इस जगह पे, और खुद शिव जी भगवान यहाँ बैठे हैं और मीरा कुंड है, तो यहाँ का जो पूरा ये कृष्ण की कर्म भूमि का एक भाग है। तो और पास में ही गोपी तालाब है। कृष्ण भगवान ने कई लीलाएं यहाँ की है और ये मीराबाई यहाँ आई और यहाँ से बेट द्वारका गई, वो भी कृष्ण लीला का ही एक भाग है। क्योंकि कृष्ण भगवान ने गीता में कहा है कि मेरे, मेरी परमिशन के बिना, मेरी रजामंदी के बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो जितना भी कुछ हो रहा था, आज भी हो रहा है और आगे भी होगा, वो कृष्ण भगवान की रजामंदी से ही हो रहा है। dwarka today के दर्श-, दर्शकों के लिए आज ने हम ये श्रावण महीना है और श्रावण महीने में कृष्ण शिव भक्ति तो है ही, लेकिन जन्माष्टमी कृष्ण भक्ति की आती है, तो हमने ये खास एपिसोड बनाया है। और ये मीराकुंड जो द्वारका के पास जो गोपी तालाब है और गोपी तालाब के से तीन किलोमीटर मेंदरडा गांव में समंदर के सतह के पास ही ये मीराकुंड और गोपेश्वर महादेव का मंदिर है। ये स्थल है। कोई भी अगर यहाँ आना चाहे तो द्वारका से नागेश्वर, फिर ये जो मीराकुंड के पास ही गोपेश्वर महादेव का मंदिर है, ये आप देख रहे हैं, यही मीराकुंड है। और यहाँ से समंद, हम अभी समुद्र की सतह किनारे पे हैं और यहाँ से करीबन 200 मीटर ही दूर है ये मीराकुंड। और ये समंदर का किनारा है। और ये जो समंदर के पानी से जो वृक्ष होते हैं उसको गुजराती में चेर और इंग्लिश में मैंगूर ट्रीज बोलते हैं, मैंगूर। ये जो समंदर के पानी से बड़े होते हैं और समंदर का पानी उसको चाहिए। तो ये जो मेंदरडा का जो समंदर का जो किनारा है जो आप देख रहे हैं, तो मीराबाई यहाँ आई, जिसके नाम से यह मीरा कुंड है। और ये मेंदरडा गांव और मेंदरडा बंदर, जिस पुराने समय में ये मेंदरडा बंदर था और यहाँ से लोग बड़े जो जहाज थे यहाँ आते थे और यहाँ से व्यापार वाणिज्य सब होता था मेंदरडा बंदर से अंग्रेजों के टाइम पे। और यहाँ से लोग जो यहाँ के ओखा मंडल के अलग अलग गाँव के जो लोग थे, वो लोग भी यहाँ से बेट इस रास्ते से जाते थे। ये आप देख रहे हैं, ये जो पुरानी जेटी है, जो काफ़ी सालों पुरानी लगती है, ये जर्जरित हो गई है जेटी। लोग कहते हैं कि पुराने समय में, यानी कि साठ सत्तर साल पहले जब अंग्रेज़ों की हुकूमत हुआ करती थी, तब ये जो बंदर है मेंदड़ा बंदर, उसका उपयोग होता था और यहाँ से लोग चल के बैठ जाते थे, पैदल जाते थे। और लोग ऐसा भी बोलते हैं कि जो अभी आप पानी देख रहे हैं, जब सर्दी की मौसम होती है तो यहाँ पानी कम होता है, तो जो बैलगाड़ी यहाँ से जाती थी बेट, तो बैलगाड़ी के जो पहिए होते हैं वो लोखंड के होते हैं और उसकी वजह से जो समंदर का जो तट है उस पर उसके निशान आज भी हैं, बैलगाड़ी जो बैठ जाती थी। और लोग भी एक दो फीट पानी रहता था, वहाँ से चल के बेट द्वारका जाते थे। और ये लोग कहते हैं कि मीराकुंड के नाम के ये मीराकुंड है, मीराबाई के नाम से, और मीराबाई यहाँ आई होगी और रुकी होगी, उसकी वजह से यह मीराकुंड कहा जाता है, बहुत पुराना है। और यहाँ से चल के सामने आप देख रहे हैं, जो आप देख रहे हैं वो बेट द्वारका है। अभी बारिश का मौसम है इसलिए सनलाइट नहीं है, सूर्य प्रकाश न होने की वजह से बहुत अच्छी तरह से आपको हम नहीं दिखा सकते हैं, लेकिन सामने जो भी दिख रहा है वो बेट द्वारका का भाग है। यहाँ से तीन किलोमीटर या उससे ज़्यादा रास्ता है ये बेट का। आज वहाँ समंदर का पानी है और इस रास्ते से मीराबाई मेंदड़ा से होके बेट द्वारका गई। वहाँ कृष्ण का जो निवास था और उसकी मूर्त थी, कृष्ण का मंदिर है, उसमें वो समा गई। तो ये जो यहाँ के जो पुराना स्थल है ये बेट द्वारका का, वो आपने देखा। और ये जो ये जो बेट द्वारका की जी जो जगह है, वो जगह बहुत पुरानी है और इस जगह के बारे में ज़्यादा लोगों को पता नहीं है। इसलिए जो भी लोग ये जो मीराकुंड है या आना चाहे तो आ सकते हैं, बहुत अच्छी जगह है। और ये सावन मास के अंदर यहाँ दर्शन करने के लिए लोग आए और इस जगह का भी विकास हो। ऐसे स्थल ओखा मंडल में बहुत हैं। सावन का जो महीना है उसमें हम अलग अलग शिव मंदिर और इस जैसे ऐसी जो धार्मिक स्थल हैं उसको हम dwarka today के दर्शक हैं उसको दिखाने का पूरा प्रयास करेंगे। कैमरा पर्सन हितेष दासाणी के साथ मैं बुधाभा भाटी, dwarka today के लिए मेंदरडा बंदर गोपी तालाब।